himachal pradesh के कांगड़ा जिले में कोरोना से एक सैंतालीस वर्षीय व्यक्ति की मौत हो गई। कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा पहुंचा दो लाख सत्तासी हजार पाँच सौ पैंतीस। himachal pradesh में मानसून सीजन को शुरू हुए अभी तक आधा महीना भी नहीं हुआ, लेकिन मानसून himachal के लोगों को गहरे जख्म दे गया। मानसून के कारण himachal में तिरानवे करोड़ से ज़्यादा संपत्ति का नुकसान हुआ। खराब मौसम के चलते मणिमहेश की यात्रा भी अब तेरह जुलाई के बाद ही शुरू होगी। बारह जुलाई को आम आदमी पार्टी वीरभूमि पालमपुर में तिरंगा यात्रा निकालेगी। इस तिरंगा यात्रा में आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक एवं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान जी भाग लेंगे। केंद्र सरकार की ओर से गरीब बच्चों को मिलेगी पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति। छात्रवृत्ति के लिए ग्यारहवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों से दस्तावेज मांगे गए हैं। विभाग ने स्कूल प्रमुखों के शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बाईस-तेईस के लिए छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करने के लिए अधिसूचना जारी कर दी है। वहीं जो विद्यार्थी हैं उनका बायोडेटा सरकार के द्वारा मांगा गया है। सरकार के द्वारा पुलिस भर्ती की लिखित परीक्षा का परिणाम जारी। नौ हज़ार छह सौ उनतीस पुरुष और दो हज़ार सात सौ सात महिलाएं इस परीक्षा में उत्तीर्ण हुए। पिछली बार परीक्षा में चौहत्तर अंक सबसे ज़्यादा लिए गए, लेकिन इस बार परीक्षा में टॉप करने वाले विद्यार्थी ने चौंसठ अंक लिए। M S C M government college Thural district Kangra में आप लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। यहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर मैथमेटिक्स की, assistant professor for B C A class fourth की वैकेंसीज और sweeper की वैकेंसी के लिए जो है वो आवेदन मांगे गए हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसीज के लिए एमएससी कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। वहीं एमसीए कैंडिडेट्स या MSc IT candidates BCA vacancy के लिए आवेदन कर सकते हैं। क्लास फोर्थ की वैकेंसी के लिए जो है वो मिडिल पास कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं। sweeper की वैकेंसी के लिए कोई एसेंशियल क्वालिफिकेशन नहीं है, यहाँ तो पांचवीं पास कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं। वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन होगा। इन वैकेंसी के लिए इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स अपने रिज्यूम और डॉक्यूमेंट्स कॉलेज में सबमिट करवा सकते हैं। पच्चीस जुलाई सुबह साढ़े दस बजे इंटरव्यू का आयोजन होगा। सरकारी स्कूलों और पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में मल्टीटास्क वर्कर की भर्ती हो रही है, लेकिन आप iph विभाग यानी जल शक्ति विभाग में भी मल्टीटास्क वर्कर बनने का आप लोगों के पास मौका है। आयु अठारह से लेकर पैंतालीस वर्ष के बीच में, क्वालिफिकेशन एट्थ पास, कोई रिटर्न एग्जामिनेशन नहीं, दस नंबर की मेरिट के अनुसार आप लोगों का चयन होगा। तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, हमारी iph की प्लेलिस्ट को जरूर देखें अगर आप मल्टीटास्क वर्कर वैकेंसी के लिए आवेदन करना चाहते हैं। कैबिनेट मीटिंग चौदह को है और चौदह के बाद NTT भर्ती को लेकर भी कुछ नए अपडेट सामने आ सकते हैं। NTT का ड्राफ्ट फाइनल हो रहा है, हो सकता है इस ड्राफ्ट को लेकर हम कुछ नए अपडेट मीटिंग के बाद देखें।